बिग बॉस चौदर की कंटेस्टेंट पवित्रा पुनिया के लाइफ में एक ऐसा भी वक्त आया था जब उनके दो रिलेशनशिप्स एक टाइम पे थे और वो साइमनटेनियसली दोनों रिलेशनशिप्स को मैनेश कर रही थी वो एक ही समय पर फोन पे अपने दोनों बॉइफ्रेंट से साथ में बात किया करती थी जी हाँ मतलब एक कान में एक फोन लगा है और एक से बाती चल रही है और दूसरा फोन लगा है दूसरे कान में और वो दूसरे बॉइफ्रेंट से बात करती थी और ये वाक्या शुनों शेयर किया अब ये भी आपको बता दूँ कि जो राहूल वैद्य है अभी फिलाल उनकी कैमिस्ट्री उनके साथ भी बन रही है और पवित्रा पुनिया और राहूल की कैमिस्ट्री काफी अच्छी भी लग रही है बहुत प्यारी सी बॉंडिंग इन लोगों की लग रही है औ और अजीब बात तो ये भी है शायद हो सकता है कि राहूल वैद्य में भी थोड़ी जेलस भी हुए हो ये जानके कि पवित्रा के दो बॉइफ्रेंट से एक साथ में क्योंकि खेर राहूल वैद्य की आँखों में से बता चलता है कि कहीं तो कहीं वो कुछ फीलिंग्स के लिए बने रहें हमारे चैनल के साथ